हिंदी साहित्य की उत्कृष्ट और रोचक कहानियों की श्रृंखला में आज सुनिए वरिष्ठ और जानी मानी प्रतिष्ठित लेखिका पूनम सिंह की लिखी हुई कहानी-चम्पारण वाली गाढ़ी चाय। प्रस्तुत है कहानी मेरी जुबानी। मैं हूं सीमा सिंह। मुद्दत बाद वे दोनों मिले थे, वो भी उम्र के उस पड़ाव पर जब पाँवों में बचपन की लड़खड़ाहट और आंखों में संझाए घर का अंधियारा छा जाता है। गहरी धुंध में एक खिड़की खुली थी अनायास, और वे आंखें फाड़े, मुंह खोले, अवाक एक दूसरे को देख रहे थे। शैलजा, सुदर्शन जी, दो संज्ञावाचक नाम के साथ उनकी आंखें झपकती, खुलती, फैलती, दूर तक पसरती चली गई थी। उस ठिठके हुए लम्हे में पार्क के एक कोने से एक महीन सी आवाज आई, दादू तुमने मेरा बॉल कैच क्यों नहीं किया? देखो झाड़ी के उस पार चला गया, ढूंढ दो ना दादू। हाँ हाँ चलो ढूंढता हूँ। पार्क की बेंच से अपने को थामते हुए जो बुजुर्ग उठ रहे थे, उन्होंने हंसी की फुलझड़ी छोड़ते हुए कहा, शैलजा ये मेरी पोती है, मेरे बुढ़ापे का अलहड़ प्यार, इसी का हाथ थाम कर बच्ची जिंदगी का सफर तय कर रहा हूँ। झुर्रीदार चेहरे की हंसी से पार्क की शाम रोशन हो गई थी। शैलजा के होठों पर एक सहज स्निग्ध मुस्कुराहट फैल गई। उसने बच्ची के बालों पर स्नेहिल हाथ फेरते हुए कहा, सुदर्शन आपका ह्यूमर आज तक कायम है, मैं तो हैरान हूँ, थोड़ा भी नहीं बदले आप। कुछ ठहर कर उसने फिर कहा, नंदिनी के बारे में तो बताइए, कैसी है वो, कहाँ है? शैलजा के प्रश्नों में वर्षों के अंतराल को एक क्षण में ही पाट देने की आतुरता थी। बुजुर्ग ने उस आतुरता को भांप कर उसी रौ में हंसते हुए जवाब दिया, तुम्हारी दोस्त तो मेरे साथ दगा कर गई, खुद तो स्वर्ग सिधार गई और मुझे जले गुलशन के हवाले कर दिया। मैं तो जिंदगी से आउट हो गया था शैल, लेकिन इस नन्ही सी जान परी ने मुझे कैच कर लिया। अब इसी के साथ कैच कैच खेलता जिंदगी को हेलो हाय करता हूँ। सुदर्शन की बातों पर खिलखिला पड़ी शैलजा। बात का सिलसिला आगे बढ़ गया था। सोसाइटी के कौन से टावर में रहते हैं आप? शैलजा पूछ रही थी। लाइट हाउस 42 के सेकंड फ्लोर पर। बेटे ने खरीदा है घर। बेटे बहू दोनों वर्किंग है। बहू एक मीडिया चैनल में काम करती है और बेटा एक मल्टीनेशनल कंपनी में सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। दौड़ते भागते हाँफते हुए बच्चे जी रहे हैं जीवन। अपनी धुरी पर लट्टू की तरह घूमती उनकी ज़िंदगी अलमस्त दिखाई देती है मुझे। I enjoy. मुझे लगता है चार दिन की ज़िंदगी को ऐसे ही जीना चाहिए, बेफिक्र बेपरवाह। हमने वर्तमान को कभी जिया ही नहीं, केवल भविष्य की चिंता की और असमय बुढ़ा गए।
शैलजा ने उन्हें तसल्ली दी। ऐसा बिल्कुल नहीं है, अभी तो आप। बात जहां पर आकर ठिठकी थी उसे सुदर्शन बाबू ने पूरा कर दिया। जवान है। और उसी बेफिक्री की हंसी पार्क में खेलते बच्चों की चिड़ियों से चहचहाट में मिलकर एकाकार हो गई। तभी परी दादू के हाथ को जोर से खींचती हुई चिल्लाने लगी, मेरा बॉल जल्दी ढूंढो ना दादू। दोनों की बातचीत से बच्ची का धैर्य टूट रहा था। उसका ध्यान अपने खोए हुए बॉल की ओर था। वो अपने दादू के टांगों में झूल गई थी। दादू दादू, ओ मेरी जान की दुश्मन, गले क्यों पड़ जाती है हरदम? सुदर्शन बाबू अपनी खूबसूरत छड़ी घुमाते हुए झाड़ी तक पहुंचकर पत्तियों और डालियों को उलट पलट कर गेंद खोजने में तल्लीन हो गए थे। शैलजा ने कलाई में बंधी घड़ी की ओर देखा, फिर एक लंबी सांस खींचती हुई पत्थर की बेंच पर रखे हुए नीले ब्लेजर और वुलन टोपी को उठाकर टावर सी थ्री की ओर बढ़ गई, जहां दो घंटे पहले अपनी नातिन जिया को ट्यूशन के लिए छोड़ आई थी। उसे पता था रूपा मैम के कोचिंग सेंटर के बाहर निकलने पर जिया को ब्लेजर और टोपी पहनाने में उसे कितनी मशक्क़त करनी पड़ेगी। हम उम्र बच्चों को दिखाकर मान मनौवल करके वो उसे पहना तो लेगी, लेकिन घर के भीतर घुसते ही वो उतार कर उसे सोफे पर फेंक देगी। ये हर दिन का वाकया था। दो बजे स्कूल से आने के बाद जिया को जोर ज़बरदस्ती करके खाना खिलाना और तीन बजे उसे टीवी के कार्टून सीरियल से उठाकर ट्यूशन के लिए ले जाना शैलजा का सबसे कठिन कार्य होता था। वो नातिन के पीछे फिरकी की तरह नाचती रहती। इस लड़की को ना भूख लगती है न ठंड, पता नहीं किस हाड़ मांस की बनी है ये। शैलजा खुद पर झल्लाती हुई उसके पीछे पड़ी रहती। जब तक जिया रूपा मैम के घर होती, शैलजा पार्क में टहलती हुई पेड़ पौधों फूल पत्तियों से बतियाती या फव्वारे के सामने बेंच पर बैठकर पानी की अटखेलियां देखती या फिर महानगर की यांत्रिक जिंदगी के बारे में सोचती रहती। तमाम सुख सुविधाओं के बीच कितना एकाकी और बेमानी है ये जीवन। लोग कमाते हैं पर खाने की फुर्सत नहीं। लोग घर पहुंचते हैं तो शरीर का एक हिस्सा ऑफिस की टेबल पर ही पड़ा रह जाता है। सोते हुए भी सोचते हैं सुबह जल्दी निकलना है, नहीं तो ट्रैफिक जाम का कहर झेलना पड़ेगा। यहाँ लोग वीकेंड एंजॉय करते हैं, लेकिन घर में नहीं, बाहर होटल रेस्टोरेंट में। इनका कोई सामाजिक जीवन नहीं, किसी से कोई मतलब नहीं। एक सोसाइटी में एक तल्ले पर रहते हुए भी आमने सामने के दरवाजे हमेशा बंद रहते हैं। शैलजा ने कितनी बार चाहा है इन दरवाज़ों पर थपकी देना, लेकिन मृणालिनी ने टोक दिया है, माँ ये हमारे चंपारण का कस्बा नहीं, महानगर है। नहीं पूछा जाता यहाँ दरवाजे पर थपकियां देकर किसी का हालचाल, नहीं की जाती इस तरह दोस्ती, लोग बुरा मानते हैं।
शैलजा उदास हो जाती। अपने कस्बाई आचरण के लिए एक बार शैलजा को बेटी ने सोसाइटी की दुकान में भी टोका था। शैलजा पहली बार सोसाइटी की उस दुकान पर बेटी के साथ गई थी। दुकान का बोर्ड लगा था, गंगू बिहारी दिलवाला। शैलजा ने कौतूहलवश पूछा था, दुकान का नाम तो बड़ा आकर्षक है, लड़के का टोन भी बिहारी है, क्या ये लड़का बिहार का है मीनू? बेटी ने, मम्मा तुम भी ना, कहकर जिस दृष्टि से देखा था उससे शैलजा समझ गई थी कि उसे यहाँ के तौर तरीके सीखने होंगे। बेटी के घर में महानगरीय जीवन की इस विडंबना को झेलती हुई शैलजा अक्सर सोचती है, बेटी के संसार में उसका अपना संसार कहाँ है? वो संसार तो कब का बिला गया, अब जो है वो एक शून्य की तरह पसरा है उसके चारों ओर, जिस शून्य में वो लाख जतन करके भी कोई रंग नहीं भर पाती। लेकिन आज इस अजनबी शहर में सुदर्शन बाबू का मिलना उसके मेघ भरे जीवन में इंद्रधनुष के उग आने जैसा था। माँ, जिया सो गई क्या? ऑफिस से घर में कदम रखते हुए मृणालिनी का पहला सवाल यही होता। वो लैपटॉप, बैग सब सोफे पर फेंकती हुई सीधे बेडरूम में जाती, जहां उसकी बेटी नानी माँ की गोद में सर रखकर अपने मम्मा के बचपन की कहानियां सुनती, उसकी प्रतीक्षा में जागती होती। मम्मा की आवाज़ पर वो स्प्रिंग की तरह उछल जाती। फिर आधे घंटे तक माँ बेटी गुत्थम गुत्था होकर प्यार करते। जिया शिकायतें और फरमाइशों की झड़ी लगा देती। नानी माँ से भी उसे शिकायत होती, नानी मुझे बहुत गर्म कपड़े पहना देती है, बहुत खिलाती हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता। मृणालिनी लाड़ में माँ को डांटती, माँ जिया को तुम्हारी तरह ठंड नहीं लगती, उसे उतने मोटे मोटे स्वेटर लबादा लाद कर क्यों अधमरी कर देती हो? उसे ठूस ठूस कर खिलाए बिना भी तुम्हें चैन नहीं पड़ता। शैलजा पर इस डांट का कोई असर नहीं होता। वो गर्म दूध का गिलास लेकर जिया के सिरहाने बैठ जाती। मृणालिनी माँ को बाहों में भरकर कहती, बहुत थका देती है ना माँ तुम्हें मेरी बेटी। शैलजा का कलेजा इतने से ही जुड़ा जाता। जिया उसकी बेटी की बेटी है, मूल से सूद हमेशा अधिक प्यारा होता है। शैलजा बखूबी महसूसती है इसे। अपनी बेटी के जीवन को लेकर वो अक्सर दुखी और बेचैन होती है। किस तरह का एकाकी और बैरागी जीवन जी रही है वो। प्रेम विवाह के बाद भी पति पत्नी साथ नहीं रहते। मृणालिनी कहती है, हमने आपसी रजामंदी से अलग अलग रहना तय किया है माँ। हमारे बीच का प्रेम अनजाने प्रतिस्पर्धा में बदलता जा रहा था। साथ रहते तो बात बात पर हम एक दूसरे को लहूलुहान करते, आरोप प्रत्यारोप की झड़ी से मेरी नन्ही सी बच्ची दहलती रहती। अपने जीवन के वसंत को मैं पतझड़ में बदलते नहीं देख सकती थी, इसलिए हमने मन के पिंजर को खोलकर प्रेम के सुख को आज़ाद कर दिया। अपने सपनों और संभावनाओं को खत्म करके मैं जीना नहीं चाहती थी। उसके साथ रहते हर दिन मेरी उम्मीद उन्माद में बदल जाती थी। कहर बर्पा करते हुए जीने से अच्छा था हम अलग रह के नामुमकिन उम्मीद को बचाए रखें। हमने द्वार पर सांकल नहीं लगाया है माँ, बस गुमस्ते घर में खुली हवा के लिए खिड़कियां खोल दी हैं।
शैलजा एकदम बेटी का मुंह ताकती रह गई थी। दाम्पत्य का ये कैसा प्रयोग है, नहीं समझ पाती वो, बस भीतर भीतर घुलती है। माँ कहाँ खो गई हो तुम, मुझे भूख लग रही है। बेटी की आवाज़ पर शैलजा चीहों उठती है। अरे माइक्रोवेव में मृणालिनी के लिए खाना गर्म करना था उसे। काम वाली बाई चार बजे शाम को ही रोटी और भाजी बनाकर कैसरोल में रख देती है। दिन का बना चावल, दाल और कुछ एक सब्जियां शैलजा माइक्रोवेव में गर्म करके बेटी को रात का खाना अच्छे ढंग से खिलाती है। मृणालिनी आठ बजे सुबह काम पर निकलती है, थोड़ा सा दूध और कॉर्नफ्लेक्स खाकर। लंच के लिए वो घर से कुछ नहीं ले जाती, ऑफिस की कैंटीन में कुछ खा लेती है। इसलिए शैलजा रात में उसे ढंग से घर का खाना खिलाना चाहती है। बेटी का खाना परोस कर वो जिया को सुलाने चली जाती है। उसे सुबह साढ़े पाँच बजे ही स्कूल के लिए उठना होता है। साढ़े छः बजे स्कूल का वैन हॉर्न बजाता दरवाजे पर खड़ा हो जाता है। जिया को उतनी सुबह उठाना और तैयार करना शैलजा के लिए एक हार्ड टास्क की तरह होता है। दुलार मलार करके बड़ी जतन से उसे उठा पाती है। नींद से अलसाई जिया को बाथरूम तक ले जाना और ब्रश कराते हुए आंखों पर पानी की छींटें देकर उसकी नींद तुड़वाने में उसे खासी मेहनत करनी पड़ती है। उसे पॉटी करके नहाने की हिदायत देकर शैलजा किचन की ओर भागती है, जहां उसके लिए टिफ़िन बनाकर पैक करते, कुछ फ्रूट्स काट कर डब्बे में रखते, वाटर बॉटल में पानी भरते हुए उसे कई कई बार बाथरूम तक दौड़कर जिया को आगाह करना पड़ता है, जल्दी करो वैन आ जाएगा। ये सब करते हुए मृणालिनी के बेडरूम के किवाड़ को बाहर से बंद कर देती है, ताकि बारह बजे रात तक कंप्यूटर पर काम करती उसकी बेटी चार घंटे की नींद जरूर पूरी कर ले। जिया स्कूल जाते समय मम्मा के बंद कमरे का द्वार खोल उसे गहरा चुंबन देती और बदले में वैसा ही बोसा लेकर नानी माँ बाय कहती हुई स्कूल वैन में बैठ जाती। शैलजा बालकनी में खड़ी होकर उस समय तक हाथ हिलाती रहती जब तक वैन आंखों से ओझल नहीं हो जाता। जीवन का ये एक बंधा बंधाया रूटीन था, जिसमें अपने होने की एक नामालूम सी जगह और खुशी तलाशती है शैलजा। अरे शैलजा, तुमने तो हद कर दी भाई। उस दिन बिना मुझे अपना अता पता बताए चुपचाप खिसक गई यहाँ से। मैं तो अपनी नटखट सखी के आदेश का पालन करते हुए झाड़ियों में गेंद खोज रहा था, पलट कर देखा तो तुम गायब। पार्क की पगडंडियों पर टहलते हुए अचानक सुदर्शन बाबू की नज़र शैलजा पर पड़ी थी और वे शिकायत दर्ज कर रहे थे। शैलजा ने सकुचाते हुए कहा, दरअसल मुझे अपनी नातिन को ट्यूशन पॉइंट से लाने का समय हो गया था, वो यहीं टावर थ्री सी में पढ़ने जाती है। अच्छा, तो तुम यहाँ मृणालिनी बिटिया के साथ हो? क्या खूब, एक सोसाइटी में रहते हुए भी अभी तक मुलाकात नहीं हुई हमारी। दो तीन साल की थी वो शायद जब मैंने अपनी नौकरी शिफ्ट की थी और मोतिहारी चीनी मिल की नौकरी छोड़कर टाटा स्टील फैक्ट्री जमशेदपुर में कार्यरत हो गया था।
लेकिन तुम लोगों की याद कभी मन से नहीं गई। मीनू बिटिया की याद कर मेरा बेटा शशांक बहुत दिनों तक रो रो कर हमें परेशान करता रहा था। दोनों एक जोड़िया थे ना, लड़ते झगड़ते लेकिन साथ ही खेलते थे। कितनी खूबसूरत, नटखट और शैतान थी मीनू बिटिया। कंधे पर दोनों पांव रखकर खड़ा होना उसे बहुत पसंद था। वो बारी बारी से मेरे और प्रताप के कंधों पर उछलती रहती थी। अपने कंधे पर उसके पांवों की धुरमुसी चोट मुझे आज तक याद है। अपने कंधों को सहलाते हुए सुदर्शन बाबू ठहाका मारकर हंस पड़े थे। तीस वर्षों के बाद भी सुदर्शन बाबू की खुशमिजाजी और जिंदा दिली को शैलजा उसी रूप में देख रही थी। अतीत के पन्नों को पलटते हुए सुदर्शन बाबू पुराने दिनों में लौट गए थे। शैलजा, सच कहूँ तुमसे तो लोहे की नगरी में कमाने खाने के लिए जाना मेरी ज़िंदगी का सबसे घटिया फैसला था। अपने जनपद का वो अपनापन फिर कभी नसीब नहीं हुआ हमें। रुपया, पैसा, ओहदा, रुतबा सब मिला, लेकिन ना तो प्रताप जैसा कोई यार मिला और ना तुम्हारे जैसी लाजवंती कोई रूपसी जिसे देखकर मैं कविता लिखने को प्रेरित होता। सुदर्शन बाबू के विनोद पर शैलजा के होठों पर भी एक लजीली मुस्कान की रेखा खिंच गई थी। उसे भी याद आ रहा था दोनों परिवारों के बीच का वो प्रगाढ़ रिश्ता। उसके पति प्रताप मोतिहारी के डाक तार विभाग में लेखाधिकारी थे और सुदर्शन बाबू मोतिहारी के चीनी मिल में सुपरवाइजर। इसे संयोग ही कहें कि दोनों ने एक साथ एक ही कॉलेज में ग्रेजुएशन भी किया था और एक साथ एक ही जगह पर नौकरी भी लगी थी। ऐसे में दो मित्रों की पत्नियों के बीच बहनापा सहज स्वाभाविक था। सुदर्शन बाबू के दोनों बच्चे सुरभि और शशांक मृणालिनी से थोड़े बड़े थे, लेकिन उनका खेलना, खाना, लड़ना, झगड़ना सब साथ ही होता था। दोनों मित्रों का मन मिजाज कलात्मक था। अक्सर छुट्टी के दिन दोनों घरों में से किसी के घर शाम को महफिल जमती। प्रताप को बांसुरी बजाने का शगल था तो सुदर्शन को कविता, गीत, गजल लिखने का शौक। मित्र पत्नी नंदिनी की फरमाइश पर प्रताप बांसुरी पर एक से एक फिल्मी धुन बजाते तो उधर सुदर्शन बाबू अपने गीत गजलों से शाम के जूड़े में चांद का फूल टाँक देते। इस महफिल में कई सहृदय पड़ोसी भी वाह वाह की संगत देने के लिए आ जाते थे। कैसे रंग रस से भरे थे वे दिन। देखते देखते सब मिला गया। सुदर्शन बाबू शहर छोड़कर चले गए और प्रताप दुनिया छोड़कर। शैलजा की गुमसुम आंखों के सूने कोटर में पानी की भर्राई आवाज़ सुनकर सुदर्शन बाबू विचलित हो उठे। मुझे प्रताप के एक्सीडेंट की खबर वर्षों बाद मिली थी शैल, वो भी उस समय जब नंदिनी टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में जीवन की जंग लड़ रही थी और मैं नौकरी, बच्चे और अस्पताल के बीच चकरघिन्नी की तरह नाश्ता बेदम हो रहा था। अपने पड़ोस में रहने वाले राणा जी किसी संबंधी को दिखाने टाटा मेमोरियल में आए थे और उन्होंने ये मारक खबर मुझे सुनाई थी। कई रात में सो नहीं सका था शैलजा। वो मोबाइल का ज़माना नहीं था और मैं नंदिनी को छोड़कर जा भी नहीं सकता था।
शैलजा अपना दुख भूल कर नंदिनी के लिए विकल हो गई थी। उसे क्या हुआ था सुदर्शन बाबू? Blood cancer. लोहे की नगरी मुझे रास नहीं आई शैलजा। वहां जाने के कुछ दिनों बाद ही डिटेक्ट हुआ उसकी बीमारी। लंबे समय तक ट्रीटमेंट में रही। अक्सर मुझे प्लांट के सुपरविज़न में रात रात तक ड्यूटी करनी पड़ती और वो अपने दोनों बच्चों के साथ मेरी गृहस्थी की गाड़ी अकेली खींचती हुई पस्त हो जाती। नंदिनी हमेशा तुम सबों को बहुत याद करती थी। उसे चंपारण का मिर्चैया चूड़ा और मीट बहुत याद आता था। प्रताप हमेशा उसे वीरू की मीट शॉप से चूड़ा मीट खिलाकर लाते थे। मतिहारी के ताश का वो स्वाद और बांसुरी की वो धुन दर्द के बिस्तर पर भी उसे याद आता था। मुझे अलविदा कहने के कुछ दिन पहले उसने एक दिन अनायास मुझसे पूछा था, तुम अब कविता क्यों नहीं लिखते शानू? कोई गजल गीत भी नहीं सुनाते कभी? बांसुरी की कोई टेर भी अब नहीं सुनाई देती है कहीं आसपास। कितना नीरस हो गया है हमारा जीवन। उस दिन उसकी आंखों में दूर तक फैले बियावान को देखकर मैं डर गया था। मैंने उसे हंसाने की कोशिश की थी, मेरे जीवन की कविता तो तुम हो नंदिनी, तुम्हें लिखना आसान है क्या? वो हंसी या नहीं मैं नहीं देख सका, क्योंकि तभी प्लांट का भोंपू बजा था और मैं उसे उसी स्थिति में छोड़कर चला गया था। सुदर्शन बाबू का गला भराया था। शैलजा के कंधे पर अपनी हथेली रखकर वे गहरी सांस छोड़ते हुए कह रहे थे। अपनी बाहों से सूखी लकड़ियों की सेज पर उसे सुलाते हुए मैंने उसके सिरहाने अपनी कविता की वो डायरी रख दी थी, जिसे फिर पलटना असंभव था मेरे लिए। हठात एक निःशब्द सन्नाटा पसर गया था वहां। पॉइंट टर्मिनल तक साथ आकर दोनों चुपचाप अपने अपने टावरों की ओर मुड़ गए थे। जिस तरह जूते पर पॉलिश करके उसकी किस्मत नहीं चमकाई जा सकती, वैसे ही टूटे तारों को जोड़कर सितार नहीं बजाया जा सकता। कितनी बार कह चुकी हूँ माँ, मुझे कंपेल नहीं किया करो। कहीं से भी आधा अधूरा नहीं है मेरा जीवन। मैं अपने जीवन में बहुत खुश और परिपूर्ण हूँ। जिया के स्कूल के जूतों पर पॉलिश करती हुई मृणालिनी एकाएक बिफर पड़ी थी। आज छुट्टी के दिन सुबह सुबह बेटी से ना चाहते हुए भी शैलजा ने मन की वो बात कह दी थी जो बहुत दिनों से घुमड़ रही थी उसके भीतर। उसे थोड़ा भी अंदाज नहीं था कि मीनू इस तरह रिएक्ट करेगी। सुदर्शन बाबू को अपने घर बुलाने से पहले शैलजा चाहती थी मृणालिनी मयंक को फोन करके एक दिन के लिए ही सही अपने घर बुलाए, ताकि वो सुदर्शन बाबू को अपनी बेटी के भरे पूरे संसार को दिखा सके। पति पत्नी में इतने दिनों तक कहीं तनातनी रहती है, उसने बेटी को यही समझाना चाहा था। लेकिन मृणालिनी माँ की नसीहत से बुरी तरह उखड़ गई। स्त्रियोचित मर्यादा और नैतिकता का पाठ पढ़ना उसके लिए असंभव था। उसने माँ की मंशा को प्रश्नांकित करते हुए कहा, सुदर्शन अंकल को दिखाने के लिए ही ना ये छद्म करना चाहती हो माँ, लेकिन तुम्हारी नैतिकता के आग्रह से बंद कर मैं अपना जीवन विषाक्त नहीं कर सकती। मैं जो हूँ वही सबको नजर आना चाहती हूँ। मेरा असफल प्रेम जब मेरे लिए पराजय बोध नहीं, तब तुम्हारे लिए वो कुंठा का कारण क्यों है? मैं तुम्हें कैसे समझाऊं कि मेरा असफल दाम्पत्य मेरे लिए जीवन का सूर्यास्त नहीं, सूर्योदय है। तुम मुझे आत्महीन होकर जीने के लिए मत कहो माँ। शैलजा को काठ मार गया था। वो अपलक बेटी का मुंह देखती रह गई, जहां भोर का उजास ओस की बूंदों सा लरज रहा था। नहीं शैलजा, मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है। मीनू से मिलकर ही मैं समझ गया था। हमारी परंपरागत सोच जिन मूल्यों से निर्मित हुई है, हमारे बच्चे उससे बहुत आगे की सोच रखते हैं। मेरी बेटी सुरभि भी अपनी शर्तों पर जीवन जीना चाहती है। वो कलकत्ता के एक बड़े थिएटर ग्रुप में रंगमंचीय कलाकार है। संतूर वादक प्रभाष मित्रा से प्रेम करती है, साथ रहती है, लेकिन ब्याह नहीं कर सकती क्योंकि विवाह संस्था को पुरुष सत्ता का सबसे बड़ा गढ़ मानती है। उसके अपने तर्क हैं, बहुत ठोस और अकाट्य, जिसे मैं कुतर्क भी नहीं कह सकता। शैलजा की नींद के सिरहाने ये शब्द एक हलचल पैदा कर रहे थे। वो नींद में भी खुली आंखों से उन शब्दों की ओर देख रही थी। उसे जो कुछ सुनाई दे रहा था उसके अर्थ उसे अनर्थ की तरह लग रहे थे। उसकी आंखों में गाढ़ी उदासी घिराई थी। क्या ये हमारी परवरिश की असफलताओं का बयान है सुदर्शन बाबू? नहीं, ना तो ये हमारी परवरिश की असफलताओं का बयान है, ना ही कोई अनर्थ। ये हमारे समय की एक ऐसी सच्चाई है जिसे एक उम्मीद और आश्वस्ति की तरह स्वीकारने की जरूरत है। क्या तुम्हें नहीं लगता कि जीवन के बंद पड़े अंधेरे कमरों की तालियां ढूंढ रहे हैं हमारे बच्चे? परंपरा के तलघरों में ये मोमबत्ती लेकर तो नहीं उतर सकते ना। उन्हें वहां रडार लेकर ही उतरना होगा। खनन करेंगे तभी तो नया सृजन होगा। खनन करते शब्द नगाड़े की तरह पूरी रात उसकी नींद के सिरहाने बजते रहे। शैलजा पूरी रात जागती रही। सारे चराग बुझ गए, सब नक्श मिट गए, फिर भी सफर हयात का जारी है, क्या करूं। जिया को ट्यूशन पॉइंट तक छोड़कर शैलजा अपनी किसी सोच में गुम पार्क की तरफ मुड़ी, लेकिन उसके बढ़ते कदम बेख्याली में कब लाइट हाउस 42 के सेकंड फ्लोर तक पहुंच गए उसे नहीं मालूम। कॉलबेल पर उंगली रखते हुए उसकी चेतना लौटी। बिना सूचना के इस तरह आना क्या ठीक है? दो दिनों से सुदर्शन बाबू पार्क में दिखे नहीं तो मुझे फ़ोन तो करना चाहिए था। वो असमंजस में थी। तब तक घंटी बज चुकी थी और द्वार खोलकर सुदर्शन बाबू आश्चर्य मिश्रित खुशी से चहक पड़े थे। नाइस सरप्राइज, आपने तो आज की उदास शाम में सुरमई रंग भर दिया।
दो दिनों से परी को बुखार है, इसलिए मैं घर में ही कैद हो गया हूँ। सोचा था फ़ोन करूँ, लेकिन फुर्सत नहीं मिली। बहू ऑफिशियल टूर पर एक वीक के लिए थाईलैंड गई है और शशांक भी कंपनी के नए प्रोजेक्ट डीलिंग को लेकर बहुत व्यस्त है। इस बूढ़े को अकेले में परी ने पूरी तरह जकड़ लिया है। एक मिनट भी मुझे अपने पास से नहीं हटने देती। आज बुखार उतरा है, अभी सोई हुई है, तो मैं उसके लिए साबूदाना की खीर बना रहा था। उसके मुंह का स्वाद बुखार के कारण तीता हो गया है, शायद खीर चाव से खा ले। एक ही सांस में इतनी बातें एक साथ कहकर सुदर्शन बाबू किचन की ओर मुड़ गए। शैलजा तत्परता से सोफे से उठती हुई बोली, अरे मैं बना देती हूँ ना, किचन का काम आपको कितना आता है मुझे पता है। नंदिनी के रसोई घर में तो आपका प्रवेश पूरी तरह प्रतिबंधित था, याद है मुझे। लेकिन ये नंदिनी की नहीं, बहू की रसोई है, यहाँ मेरा प्रवेश सहर्ष स्वीकार्य है। कभी अपने हाथ का खाना खिलाऊंगा तो उंगलियां चाट चाट कर खाओगी। विश्वास नहीं हो तो मेरी बहू से पूछ लेना। जिस दिन बाई नहीं आती, खाना खजाना, घर सजाना, साफ सफाई सब मेरे हवाले होता है। इतना ही नहीं, बच्चों की प्रतीक्षा में सब्र का इम्तिहान देना और पास करना भी बखूबी आता है हमें। परी हर जगह कंपनी देती है मुझे। She is passion of my life. वो मेरे बुढ़ापे का प्यार है। एक उन्मुक्त ठहाके से पूरा कमरा गुलजार हो गया। उस ठहाके से परी जाग गई थी और उनींदी आंखों से चलती हुई दादा की बाहों में समा गई थी। उसी समय दरवाजे पर कॉल बेल बजा। धोबी आयरन के कपड़े लेकर आया था। सुदर्शन बाबू ने गिनती करके कपड़े लिए, पैसे दिए। फिर धुले हुए कपड़ों की गट्ठर पकड़ाते हुए इससे कहा, पंद्रह कपड़े हैं, सुबह दे देना। शैलजा विभोर आंखों से देख रही थी बदलते समय के आईने में अपने भीतर के पुरुष को अप्रासंगिक ठहराने वाले सुदर्शन बाबू को। एक अबूझ समय का सत्य समाता जा रहा था उसकी आंखों में। तभी उसकी ओर चाय का प्याला बढ़ाते हुए सुदर्शन बाबू ने कहा, क्या देख रही हो? वो समय जिसके सारे नक्श मिट गए, उसे दृश्यमान वर्तमान में संजोने से क्या हासिल? आओ, नई पीढ़ी की नई चलन के नाम पर हम चंपारण वाली गाढ़ी चाय पिएं। शैलजा बरबस मुस्कुरा पड़ी। अभी आप सुन रहे थे पूनम सिंह जी की लिखी हुई एक बेहद खूबसूरत कहानी, चंपारण वाली गाढ़ी चाय। आशा है कहानी आपको बहुत पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। हिंदी का श्रेष्ठ साहित्य सुनते रहने के लिए कृपया मेरे चैनल्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें। लाइक करें और शेयर भी करें। धन्यवाद।